तेजस्वी जी से मुलाकात करने आए हैं, नीतीश जी के साथ भी, सीएम साहब के साथ भी मुलाकात हुई। यही बात हुई कि अलग अलग विषयों पे चर्चा हुई, पर्यावरण है, डेवलपमेंट है, इंडस्ट्रीज है, और सबसे अहम चीज़ यही है कि देश में जो भी युवा इस देश के लिए काम करना चाहता है, रोजगार के लिए काम करना चाहता है, महंगाई के खिलाफ काम करना चाहता है, संविधान के लिए काम करना चाहता है, सभी अगर बातचीत करते रहे तो देश में कुछ अच्छा कर सकेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं कशिश न्यूज, मैं हूं रोशन झा। शिवसेना नेता और उद्धव ठाकरे के पुत्र aditya thackeray आज पटना पहुंचे। इस दौरान उन्होंने बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार से मुलाकात की। बाहर आने के बाद मीडिया से मुखातिब होते हुए उन्होंने कहा कि हमारे सरकार में जितना बिहारियों को सम्मान मिला, जितना बिहारी मजदूरों के लिए हमने काम किया, उतना काम आज तक महाराष्ट्र की किसी सरकार ने नहीं की है। aditya thackeray की माने तो वे तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के साथ मिलकर लोकतंत्र को बचाने के लिए एक साथ काम करेंगे, अर्थात आंदोलन चलाएंगे। aditya thackeray भले यहाँ पर विपक्षी एकता को मजबूत करने के नाम पे आए हों, लेकिन यह बदलाव, यह सकारात्मक बदलाव सुखद संदेश है कि समय बदल रहा है। कल तक जो परिवार कट्टरता के नाम पर बिहार के लोगों को टारगेट किया करती थी, मजदूरों को मारती पीटती थी, मुंबई महाराष्ट्र से भगाने के लिए फरमान जारी करती थी, आज उसी परिवार का एक सदस्य पटना आकर बिहार के लोगों के लिए सम्मान की बात करता है और कहता है कि हमने अब तक बिहारियों के लिए काम किया है और आगे भी करेंगे। ठाकरे परिवार महाराष्ट्र की राजनीति में कोई नया नाम नहीं है। महाराष्ट्र की राजनीति कहें या भारत की राजनीति, बाला साहब ठाकरे का नाम कट्टर हिंदूवादी नेताओं की लिस्ट में शुमार है। एक दौर था जब बाला साहब ठाकरे युवा सम्राट हुआ करते थे। क्या महाराष्ट्र, क्या बिहार, क्या पंजाब और क्या कलकत्ता, हिंदूवादी मतलब बाला साहब ठाकरे। एक दौर आया जब बाला साहब ठाकरे ने महाराष्ट्र की राजनीति में सत्ता पाने के लिए बिहार के लोगों को अपमानित करने का फैसला लिया। मराठी मानुस के नाम पर बिहारियों को टारगेट किया गया। बिहार यूपी के लोगों को भैया कहा गया। बाला साहब ठाकरे ने तो इतना तक कह दिया था कि अगर कोई बिहार का आदमी महाराष्ट्र में आकर नौकरी करना चाहता है तो उसके लिए परमिट आवश्यक होना चाहिए।
महाराष्ट्र की बात करते हैं और ठाकरे परिवार की बात कर रहे हैं तो आपको हम 2009 की एक घटना से अवगत कराना चाहेंगे। उन दिनों महाराष्ट्र में बिहारी युवकों को टारगेट किया जाता था, ठेले वाले, खोमचे वाले को निशाना बनाया जाता था। इस सभी चीजों से परेशान होकर पटना का एक लड़का जिसका नाम राहुल राज था, वह महाराष्ट्र पहुंचता है और राज ठाकरे से मिलने का प्रयास करता है। कहते हैं कि ठाकरे परिवार से मिलना कोई आसान काम नहीं है। राहुल राज ने एक तरकीब सोची। उसने एक सरकारी बस का हाईजेक किया और प्रशासन को कहा कि मुझे राज ठाकरे से मिलना है। प्रशासन के लिए आसान काम था कि एक लड़का राज ठाकरे से मिलना चाहता है तो उसे मिलने दिया जाए। बावजूद इसके मुंबई पुलिस एक लड़के के ऊपर आतंकवादी जैसा व्यवहार करती है और ताबड़तोड़ फायरिंग में एनकाउंटर करके मार गिराती है। हमने वह दौर भी देखा है जब सचिन तेंदुलकर ने बिहारियों का समर्थन किया था तो बाला साहब ठाकरे ने सचिन तेंदुलकर के खिलाफ खुलेआम मोर्चा खोल दिया था। तब बाला साहब ठाकरे ने कहा था कि सचिन, आपके चौके छक्के पर हमें नाज है, लेकिन अगर आप मराठी मानुस के खिलाफ हैं तो हम आपका समर्थन नहीं कर पाएंगे। शिवसेना ने अपने मुख्य पत्र अर्थात सामना नामक अखबार में उस समय बाला साहब ठाकरे ने बिहारियों को एक बिहारी 100 बीमारी कहकर अपमानित किया था। बाद में राज ठाकरे ठाकरे परिवार से अलग हुए और मनसे अर्थात महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना नामक पार्टी का गठन किया। मनसे उसी राह पर चली जिस राह पर कभी बाला साहब ठाकरे चला करते थे। परिणाम स्वरूप बिहार के लोगों ने उन्हें कभी नहीं अपनाया। अब ठाकरे परिवार संभवतः बदल रहा है। उद्धव ठाकरे सीएम बन चुके हैं, उनकी सत्ता उनके हाथ से जा चुकी है। ठाकरे परिवार का नया लड़का आदित्य ठाकरे अपने दादा और पिता की विरासत को संभालने के लिए जद्दोजहद कर रहा है। इसी बीच वह पटना आता है। तेजस्वी यादव से उनकी मुलाकात होती है, नीतीश कुमार से उनकी मुलाकात होती है, जिनके दादा कल तक हिंदूवादी एजेंडे पे चलते थे। वह आदित्य ठाकरे कहते हैं कि युवाओं के लिए रोजगार सबसे बड़ी समस्या है, हम सबको एक होकर लड़ना होगा और देश के भविष्य के लिए काम करना होगा।
आगे aditya thackeray का विजन कितना सक्सेस होगा यह तो समय के गर्भ में छुपा है, लेकिन ठाकरे परिवार का यह परिवर्तन एक अच्छा संदेश लोगों के बीच देता है कि ऐसे ही लोगों को बदलना चाहिए। अगर आप हमारा यह वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक्स करें। एक बात और, आपको हमारी यह स्टोरी कैसी लगी कमेंट करके जरूर जवाब दें।